नमस्कार, वेलकम तु बेदव, बेदव की YouTube प्लेटफरम पर आप सभी का स्वागत है, आज से हम एक नए चेप्टर की सुरुवात करने जा रहे हैं, रेशियो प्रपोर्शन और वेरियेशन, इसके आगे हम मिक्षर और एन एलिगेशन और रेवरेश कवर करेंगे, फिर हमा करेंगे, और इससे पहले हमने उन टापिक को कवर किया, जिसमें परसेंटेज का यूज होता है, जैसे परसेंटेज था, प्रपेटम लास, CISI था, उसको हमने कवर किया, और हाँ एक चेप्टर यहां पर पार्टनर से भी हम इसी साथ कवर करेंगे, फिर हमारा क्यों बच जाएगा एवरेज, और फिर हम एडवांस मेत करेंगे, नमबर सिस्टम, मेंसुरेशन, तो यह हमारा प्लान है, इस तरह से हम आगे कांटिनू करेंगे, तो अभी जो हमारा टापिकर रेशियो इसको समय लो, बहुत से टीचर आपको रेशियो से सुरुवात करते हैं क्योंकि बहुत से ऐसे जगह आएंगी, जहां पर आपको जैसे प्रफिटन लास्क जो हम कर रहे तो वहां पर एलिगेशन से कुछ क्यूशन, एलिगेशन से बड़े आसानिस किये जा सकते थे, तो वहां पर वहां बहुत समय नहीं बता पाए, क्योंकि आपको एलिगेशन का कंपेरिशन करते हैं, जिससे अगर हमको बोला जा कि अगर, लेटसे ए अगर हमारा, मालो ए की वैलू 10 है और बी की वैलू 5 है, तो हमसे पूछा जा कि इन दोनों के बीच में क्या संबंद है, तो आपको होगे A या 5 में B अगर डिवाइड कर दो, यह कितना मिलेगा 10 यानि हम कहेंगे A और B में क्या रेशियो है, आपको होगे 2 अनपाथ में 1, इसको पड़ा जाता है A is to B equals to 2 is to 1, या A अनपाथ B बराबर 2 अनपाथ 1, या दूसरा हम इसको बोल सकते हैं कि जो A है, वो है B से क्या है, दो गुना है, जो A है हमारा B से दो गुना है, ठीक, तो इसमें जो पहला बाला होता है, जानते रहे टर्मिलोजी, इन सबका कोई, कभी भी आपको यूज नहीं होगा, जो एक्जाम में क्यूशन पूछे जाते हैं इस तरह से नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आप जान लीजिए, जो पहले इसको बोले जाता है, एंटिसीडेंट हिंदी में इसको बोलेंगे, पूर्व बढ़ती, और बाद बाले को बोला जाता है, ठीक है, कांसीक्यूएंट इसको बोला जाता है, अनुभरती है, कुछ टर्मिलोजी होती है, उसको जाना जरूरी है, भले उससे क्यूशन आएय चाहना आए, लेटन आपको क्या है, उसको जानना जरूरी होता है, अब जो सबसे जरूरी चीज़े रेशियो हुआ आपको समझना चाहिए कि रेशियो में जिसके बीच में compare रिजन किया जाता है ठीक है उन्हेंका unit same होना चाहिए यहनि हम same unit का compare रिजन करते हैं इसको हम इस तरह लिखते है compare same unit ठीक यहनि अगर हम कहें कि दो quantity का हम compare रिजन कर रहे हैं और वह same नहीं है तो वह गलत होगा जैसे अगर हम कहें अगर मैं आपसे कहूँ कि ठीक है मालो 10 save ठीक है 10 apple और 5 बनाना का आपको compare रिजन करना है ठीक है तो इसका compare रिजन नहीं कर सकते हो क्योंकि इन दोनों का क्या है same unit नहीं है नहीं हम क्या कर रहे हैं कि same चीज नहीं दोनों एक ही चीज होना चाहिए लेकिन हाँ यह है आप कर सकते हो कि number up apple और number up बनाना यहाँ यहाँ आप तुलना कर सकते हो यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं दोनों तरफ आप numbers जो हमारे unit है दोनों तरफ numbers है तो उसकी तुलना की जा सकती है ठीक है तो अगर आप से पुछा जाए number up apple 10 और number up बनाना 5 तो इसका आप ratio निकाल सकते हो और एक चीज और ध्य जान देना ratio का कोई भी unit नहीं होता है has no unit क्यों क्योंकि अगर unit उपर कुछ होगा नीचे होगा यह क्या होता आपस में कट जाएगा अगर हम आप से कहें जैसे कि जैसे अगर का जा कि 20 लीटर ठीक है 20 लीटर दूद और 20 kg आपका 20 kg क्या हो मालों से भी हो तो क्योंकि इसका और यहां पर क्या है एपल है लेकिन अगर इनके quantity का आप तुलना number के तुलना कर सकते हो यहां पर 20 यहां पर 20 तो यह कितना ratio होगा है इनके quantity का one is to one ठीक है इसका ध्यान देना है कि जब भी हम ratio करते हैं दो दोनों का जो unit होना चाहिए हुआ सेम होना चाहिए यानि हम सेम quantity क का comparison करें आगे बढ़ेंगे अब कुछ property हम देखेंगे ratio का जो exam में question पूछ जाते है तो इन खास तर पर simplification होगर है में इनका बहुत अच्छा यूज़ होता है सबसे पहले property समलो कि अगर हमको मालो कोई ratio बी दिया है तो ए में अगर आप उपर नीचे किसी संख्या से सेम संख्या से आप गुड़ा करें चाहिए भाग करें ratio में कोई परिवर्तन नहीं होगा जैसे अगर हम कहें कि मालो हम उपर नीचे के से multiply कर देते हैं तो कोई अगर के से कड़ जाए उसी तरह से अगर हम चाहिए इसमें भाग दें तो एवाई के कर लो चाहिए बी वाई के कर लो इसमें भी आप यह भी अल्टिमेटली क्या होगा यह अपान में भी होगा त्यानि अगर हम कहें अगर हमारा कोई number ratio कोई fraction ratio कोई value ratio में है और अगर हम से से नंबर से उपर नीचे इसको पोला जाता numerator और इसको पोला जाता denominator ठीक है अंस और हर्प तो सेम संख्या से से अगर उपर नीचे गुडा किया जाए उपर नीचे भाग दिया जाए तो उसमें कोई भी परिवाड़तर नहीं होगा जैसे तीन अनपाते 6 है आप 2 से उपर चले जाओ ठीक अगली जो प्रापर्टी है अगर मालों कोई नंबर दिया है जिसे मालों A अपान में B ठीक है यह इक्वल होगा C प्लस A इन्टु M अपान में B प्लस sorry D प्लस D प्लस B इन्टु M ठीक है अगर A अपान में B अगर रेश्यो है यह इक्वल होगा अगर यह इक्वल तभी होगा जब C प्लस A M अपान में D प्लस B M के इक्वल तभी होगा जब C भाई D का रेश्यो हो ही हो जो A भाई B का हो ठीक है अगर नहीं से हो जाया देखो इसको एक example समझते हैं तो फिर यह clear होगा जिसे मैं कहूँ हूँ कि 20 बटा में 30 है तो यह किसके equal होगा अगर 20 बटा 3 में में लिख दे तो इसको आप लिख सकते हो हमने बोला कि अगर CYD के equal हो AYB तो CYD कितना है 20 30 तो equal होगा A into A की value कितना है यहाँ पर ठीक है A into अगर हूँ यहाँ लिखना चाहिए तो अगर AYB निकाल होगा यहाँ से कितना मिलेगा आप कहोगे AYB की जो value यहाँ पर आएगी AYB की value जो हो यहाँ पर आएगी वह है 20 बटा 30 इसको लिख सकते हैं दो बटा में 3 तो इसको लिख सकते हो 2M प्लस 3M इसका क्या मतलब हुआ अगर आप YM के जगह पर 1, 2, 3 कोई भी value करते जाओ यह इसके बराबर होगा देख लेजेए यह अगर हम YM बराबर एक रख लेते हैं तो कितना हो जाएगा 20 प्लस 2 अपानुए 30 प्लस 3 यह कितना मिलेगा 22 बटा में 39 ग्यारस काट दो तो यह भी भी दो बटा 3 हो जाएगा और अगर इसको 10 से काट दो तो यह भी दो बटा 3 हो जाएगा तो यह नहीं क्या होगा दोनों एककोल हो गया आप चाहे और कुछ चाहे दूसरा एक्जामपल लेकर देख लो अगर हम कहें 30 बटा 40 इसको लिश सकते हो 30 प्लस में 3M अपान में 40 प्लस में 4M अगर मालो आप 2 रखके देख लो यह कितना हो जाएगा 30 36 36 ठीक है 48 12 से डिवाइड कर लो 3 बटा में 4 दस से डिवाइड कर लो 3 बटा में 4 तो देखा आपने यह दोनों वैलू हमारी क्या है इककोल हो गई इसका यूज कहां करोगे आप इसका यूज कभी कभार आपको जैसे कहीं पर कुछ बैलू जैसे मैंने कहा कि मैंने बोला कि अगर आप कुछ से मालो 20 बटा 30 से ही था हमारा 20 बटा कितना था 30 तो इसको अगर आप लिखना चाहो इस फार्म में ठीक है अगर आप लिखना चा अब आउगे 36 ठीक है तो कभी-कभी क्या होता है ratio फार्म में अगर हमको बनाना होता है तो इसको इस तरह से भी लिखते हैं यह कभी-कभी question ऐसे आता है यही question था हमारा कि 20 बटा में 30 अगर दिया हो और अगर हमको यहां पर लिखा हूँ 20 प्लस मालों यहां पर 2 ठीक है x अपान में 30 प्लस 3y तो हमसे पुछा जाए x और y का क्या मानो जिससे दोनों fraction याई दोनों भिन समानो ठीक तो वहां पर अगर हमको यह पता होता है तो हम निकाल लेते हैं यह आप common sense से भी कर सकते हो कि 2, 22 और 3, 33 करते हैं तो 11 बटा मतब 2 बटा 3 हो जाएगा लेकिन यहां पर 1, 2, 3 का अगर हमको 2 मान दे दिया कि A और B दोनों सही है खासवर पर reasoning में ऐसा question आया होगा है और नहीं तो यहां पर अगर 1, 2 option देता है तो हाँ पर हम इसका use कर लेते हैं ठीक है आगे देखेंगे अगली property जो हम अगली property समझने वाले हैं यह बहुत ध्यांस देखेगा जो आप simplification के question करते हैं और जो fraction आता है और उसमें comparison करना होता जैसे कभी कोई आता ना कि 23 बटा में 12 25 बटा में 14 इस तरह सा अगर दिया होता है हमको इसमें comparison करना होता है तो वहाँ पर यह इस property का बहुत अच्छा यूज होता है अगर हमको दिया हो कि A प्लस K यह हमेशा पहले लगए कि A by B अगर एक से बढ़ा है यानि कोई value हमारी जीसे हम कहें 4 बटा में 5 4 बटा में 3 तो यह क्या होगा यानि fraction A by B अगर एक से बढ़ा हो तो अगर उपर नीचे कोई number सेम number जोड़ा जाए यानि उपर और नीचे सेम number add किया जाए तो यह हमेशा A बटा B से छोटा होगा यानि हम कहेंगे यह value क्या है जो यह value उपर नीचे के add करने से आएगी वह एक से छोटी होगी ठीक है यह हमेशा ध्यान देना इससे एक example ले लेते हैं अगर हमको दिया हो 3 बटा 2 तो आपको होगे यह एक से बढ़ा होगा अगर हम 3 बटा 2 में उपर नीचे मालो एक add कर देते हैं दोनो value में same तो यह value कितना हो जाएगी आपको होगे 4 बटा में 3 ठीक तो यहाँ पर यह value कितना आएगी 3 बटा 2 आपको होगे यह हो जाएगी डिएड और यहाँ पर डिवाइड करोगे यह कितना आएगा एक बटा में 3 दसमलो 3 तो clearly है कि 1.5 से छोटा है यानि A by B से यह value छोटी है ठीक तो most important है यह properties को जरू समले जिएगा जब भी आपको fraction में comparison करना होता है जिसे वहाँ पर कभी कभी यह आता नहीं कि कि 3 बटा में 4 सॉरी अगर हमको दिया हो 4 बटा में 3 और अगर 5 बटा में हमसे पुछ दिया जाए कि 4 इन दोनों में कौन सा बड़ा होगा तो आप बता दोगे कौन सा बड़ा होगा इसमें आप कहोगे 4 बटा 3 क्या होगा बड़ा होगा और 5 बटा 4 छोटा होगा ठीक है वह ऐसे भी कर लो 1.33 और यह कितना होगा 4 एकम 4 बचा 2 चार पंजे सारी चार दुनी 8 5 तो क्या होगा यह value बड़ी होगी तो इस property का हम यूज fraction comparison में करते हैं और इसी का अगला part होता है अगर माल लो जैसे यहाँ पर A बटा B क्या है इसमें पहली condition थी कि एक बटा B जो है A बटा B वह एक से बड़ा हो अगर हम कहें A by B less than 1 हो यहनि अब जस्ट उल्टा दूसरा condition ले लो A by B ले लो माल लो आप तीन बटा में दो सरी दो बटा में तीन ले लो तो क्या होगा अगर उपर नीचे same numbers add करेंगे यानि 1 A plus K upon B plus K तो यह value क्या होगी यह value आपकी A by B से बड़ी होगी बहुत important property है इसको विध्यान समझ लो यह यह मारे example हम इसी में समझते है कि 2 बटा 3 है उपर नीचे हम एक add कर देते हैं यह value कितना हो जाएगी आपका होगी 3 बटा 4 3 बटा 4 कितना होगा 0.75 और 2 बटा 3 कितना हो जागा 0.66 तो clearly आपने देखा कि 0.75 क्या है बड़ा हो गया 0.66 से ठीक यानि A plus K by आपका हमें B plus K by A बड़ा होगा और हाँ इसमें अगर देखो अगर हम plus कर रहे हैं तो यह property और अ इसको पहले लिख देते हैं फिर एक example समझ लेते हैं अगर मालो अगर आप number को subtract कर रहे हो अगर आप number को subtract होगे तो just reverse हो जाएगा जैसे अगर यह हमारा मालो कोई हमारा कोई अगर fraction 5 by 4 होता तो इसमें दोनों से उपर निचम एक घटाते तो यह कितना हो जाएगा चार पटा 3 तो यह क्या हो जाएगा एक चार पटा 3 हमारा value बड़ा हो जाएगा ठीक किस से एवाई B से एवाई B से हमारा value बड़ी हो क्यों एक समल लो कोई और जैसे अगर हम कहें पहला ही आप समल लो कि अगर A by B एक से बड़ा है अगर उपर नीचे नंबर एड करेंगे तो वह A by B से छोटा हो जाएगा माइनस कर देंगे तो बड़ा हो जाएगा ठीक है तो यह नहीं अगर आप कहो कि मा फिर अगर इसका परलस में कर रहा है तो इसका reverse मैनस, वे अगर मानलो से मारा झोटा कर देंगे और इसको कर देंगे और मानलो हम कर से more- D add करते हैं तो यह always A by B से बड़ा होगा जब C by D किस से बड़ा हो A by B से ठीक है यह भी बहुत important property है कभी कभी क्या होता हमारा number same नहीं होता है जैसे हम एक example समझते हैं अगर मालो A by B कितना है एक बड़ा में 2 A by B अगर एक बड़ा 2 है यानि 0.5% हो गया और एक ले ले लेते हैं 3 बड़ा 4 C by D को यह कितना हो जाएगा 0.7 ठीक है 75 हो जाएगा तो अब देखो इसमें add करो एक बड़ा में 2 में 3 नीचे 4 add कर दो यह number कितना होगा आपको गवब्ले उपर हो जाएगा छा नीचे कितना हो जाएगा 6 एक बड़ा में इनी चार 2 बड़ा में कितना 3 दो बड़ा 3 क्या 1 बड़ा 2 से बड़ा नहीं है यह कितना होगा 0.5 यह कितना होगा 0.67 ठीक यानि हमारा जो यह प्रापर्टी है सही है अगर दूसरा फिर इसी कब समलो दूसरा इसको समलो अगर A प्लस C यानि A बाई B अगर कोई फ्रेक्शन उपर नीचे C और D से अड़ कर रहे हैं तो यह बाई B से छोटी होगी कब जब C Y D A Y B से छोटा हो तो यह अगर आपने समझा ध्यान से तो सारे जो वैलू रिलाई कर रही हुए हमारी क्या C Y D पर अगर हम C Y D यानि जो हमारा मौजूदा फ्रेक्शन है अगर उससे हम छोटा नमबर अगर जो हमारा मौजूदा फ्रेक्शन अगर उससे छोटा नमबर अड़ करेंगे तो वह वैलू क्या हो जाएगी कम हो जाएगी अगर जो हमारी फ्रेक्शन है उसमें बड़ी वैलू अड़ करेंगे यानि फ्रेक्शन से आगे बढ़ेंगे अगर मालो कुछ fraction दिया A, Y, B, C, Y, D E, Y, F इसी दरह आगे आगे दिया हो और इनकी value अगर मालो K की equal है तो आप कह सकते हो कि A plus B plus C plus A plus sorry तो आप कह सकते हैं कि A plus C plus यानि सभी denominator का जो addition कर दो यानि A plus C plus E ठीक है इसी दर आगे और नीचे denominator को add कर दो B plus D plus F डाट डाट या किसके equal होगा या भी K के equal होगा ठीक है यह जितनी property बता रहे हैं यह सारी सारी बाट रहे हैं जैसे यह जो property थी ऊपर और पीछे जो ने दो discuss किया यह वाला इसका यूज होता है जबी कभी कभी जब आप question होता है जहां पर कई variables होते हैं और हम direct answer नहीं निकाल सकते हैं आपको इतना variable लेकर निकालना हो लेकिन अगर आप यह तरीका जानते रहोगे तो फिर आपका जो solution हम करके निकालते है variable लेकर उससे बज़ जाएंगे और direct answer के पास पहुचेंगे जहां भी इसका use होगा हम जरू बताएंगा आपको question में उसी तरह इसका भी हम इसी प्रकार से use करते हैं और इसमें एक चीज और जान लो यह जो value हमारी आई यहां पर जो k की value होगी न की value होगी हमेशा किसके बीच में होगी यहनि अगर हमका यह मालोगर हमारा यह तीन है अगर हमारा यह तीन मालो ratio होता और यह सबसे छोटी value होती और यह सबसे बड़ी value होती यानि यह maximum value होती fraction का और सबसे यह minimum value होती तो जो k की value होगी न वह e y f से a y b के बीच में क्या होगे लाई करेगी ठीक है यह a y b से e y f के बीच में लाई करेगा आगे बढ़ेंगे अगली property देखते हैं आपको देखो ratio का multiplication भी आना चाहिए जैसे अगर हम कहें a y b ठीक है and b y c अगर आपको निकालना हो यह अगर आपसे बोला जा कि a ratio b ratio c find out करना तो कैसे करोगे दोको एक तरीका होता बिल्कुल कि हम basics करेंगे जैसे हम कहें a y b माल लो a y b हमको दे रखा कितना एक अन पाते दो अब b y c दे रखा कितना चार अन पाते में चार अन पात में 5 तो हमसे पुझा जाए a अन पात b अन पात c कितना होगा आप कहोगे यहाँ पे b कितना है 4 5 यहाँ पे b कितना है 2 तो यह कैसे बराबर होगा b की value क्या हो जाएगे 4 हो जाएगे तो यहनि B A की बराबर है, आप कहोगे B A की बराबर है, B C की बराबर है, तो आपका सकते A बराबर B बराबर C, ठीक है, तो एक हमको क्या होगा, रिशो निकल जाएगा, तो आप इसको 4 बनाने के लिए क्ला करोगे, 2 से multiply कर दोगे, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा A and path B कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 2 and path में 4 तो A and path B and path C का ratio कितना हो जाएगा आपको हो गए 2, 4, यह बंब 5 ठीक है यह basic तरीका हुआ कभी-कभी हमको 4 का निकालना होता है तो कभी कभी क्या होता हर बार इस तरह से निकालना असान नहीं होगा अगर आपको प्रेक्टिस होगे तो आप सारे निकाल लोगे लेकिन आपको मैं बता दिराओ एक तरीका जिससे आप इसली फाइंड आउट कर सकते हैं जिनको इस तरह से में प्राब्लम होगे ठीक है तो देखे कैसे हम निकालते हैं द्यान समझना अगर इस तरह से लिख लो A, B, ठीक है नीचे लिख लो B और C तो को यहाँ पर एक खाली अस्थान है यहाँ पे भी एक खाली अस्थान है तो यहाँ पे जो खाली अस्थान है इसको क्या है B फिल आप कर लेगा और नीचे भी जो खाली अस्थान है वह B हो जाएगा भर जाएगा तो यहाँ पे B हो जाएगा यहाँ पे B हो जाएगा पीछे क्या था यह अनपात भी हमने कितना लिया था एक अनपात दो था भी अनपात सी कितना था चार अनपात दे पांच तो कैसे करोगे एक अनपात दो लिखोगे निचे क्या लिखोगे चार अनपात में पांच हमको पता यह अस्थान खाले थी है दो ले लेगा और यह अस सब में कामन है तो 2 से 2 कोड़ी जाएगा 2 कोड़ी जाएगा और 2 कोड़ी जाएगा कितना मिलेगा 2 4 5 ठीक इसी तरह से आप 4 में भी कर सकते हो 4 में कैसे करोगे देखो अगर हमको 4 का निकालना हो A अन पाते B, B अन पात C, C अन पात D दे रखा हो और आप से पूछा जाए कि find out A ratio B, Ratio C, Ratio D की value बताईए क्या होगा देखो आपको होगे A अन पात में B, B अन पात में C, B अन पात में C, C अन पात में D हमने जाना कि यहां पर अस्थान खाली है तो यह क्या फिलप B फिलप कर लेगा और आगे भी B आ जाएगा इसी तरह यहां पर खाली होगा तो इसको कौन भरेगा C करेगा इधर देखेंगे तो इस अस्थान को कौन फिलप करेगा B यहाँ पर कौन आएगा आपका होगे C और यहाँ पर C ठीक है मतलब जो खाली होगा उसके जश्ट वगल वाली जगह पर उसके एड्जेसिन नंबर क्या होगा उसको फिल अप करेगा अगर आप ध्यान से देखो सब में कुछ कामन है B, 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 B सब में कामन है तो देखो B हम काट सकते हो कोई और नंबर C, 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 C ठीक है C भी काट सकते हो, C कड़ जागा फानली क्या में लेगा A रेशियो में, B रेशियो में, C रेशियो में D, ठीक है इस तरह से हम फिर चायम को 4 का निकाल ला हो, चाया 5 का निकाल ला हो, किसी नंबर का भी निकाल लेंगे यहां बात हुए हमारी रेशियो की, रेशियो में हमने इतना प्रापर्टि सीखा एक बार देख लेते हैं प्या, पूरा फिर से है, ठीक है हमने क्या बताया कि रेशियो, एक कमपेरेटिव वैलू थी, दो वैलू के बीच में कमपेरिजन करते हैं, रेशियो का यूनिट सेम होना चाहिए फिर हमने कुछ समझा कि अगर उपर नीचे सेम नंबर से मल्टिप्लाई कर लो या डिवाइड कर लो नंबर वही आएगा फिर एक प्रापर्टि हमने यह देखी फिर हमने बोला कि अगर हमारा AYB1 से बढ़ा है तो उपर नीचे अगर सेम नंबर एड़ करते हैं तो अगर वह वैलू एक से बड़ी होगे और नंबर एड़ कर रहे हैं तो अगर फाइनल फ्रेक्षन क्या होगा इनिचल फ्रेक्षन से कम हो जाएगा और घटा रहे हैं तो वह फाइनल फ्रेक्षन इनिचल फ्रेक्षन से बढ़ जाएगा अगर AYB1 से छोटा है तो जस्ट रिवर्स हो जाएगा ठीक है? उसी तरह से अगर कोई नंबर महलों फ्रेक्शन C plus C by D आड़ कर रहे हैं अगर C by D A से A by B से बढ़ा होगा तो जो हमारा final outcome होगा वह initial जो हमारा fraction था उससे बढ़ा हो जाएगा और अगर जो C by D A by B से कम है तो वह क्या हो जाएगा? adjust reverse हो जाएगा फिर हमने बोला कि अगर A by B, C by D A, E by F की अगर वैलू किसी एक यानि constant है, same है तो अगर इनके numerator और numerator का ratio निकालेंगे तो वह भी क्या होगा? के के equal होगा और जो के की value होगी वह lowest fraction से और highest fraction के बीच में lie करेगा फिर आगे हमने कि proportion क्या होता है? इसी के साथ उसको भी समलेंगे, फिर हम question करेंगे या भी तक हमने बात किया ratio का तो अगर proportion को बस proportion को आसान भासा में अगर हम समझें तो proportion बस दो equal ratio के, ठीक है? दो ratio के बीच में equality होती है यानि अगर हम कहें A by B और C by D दो ratio equal है तो इनको इस तरह से represent किया जा सकता है A ratio B is to C ratio D यानि A and path B समान path C and path D ठीक है? इसको समान path बोला जाता है और ratio को unpath बोलते हैं तो अगर हमारा दो ratio equal है A by B, ठीक है? C by D अगर दोनों equal है तो इनको इस तरह सम proportion में represent करते है अब इसमें कुछ समझने वाली बात है जो है जो देखो इस तरह की value इधर A और हमारा D जो है ठीक है? जो हमारा A और D है उसको बोला जाता है extreme value ठीक है? इनको extreme value बोला जाता है और जो B और C है इनको बोला जाता है mean term A और D को बोला जाता है extreme term और B और C को बोला जाता है mean term या middle term से भी बोलते हैं ठीक है? अब इसकी भी कुछ property देख लेते हैं एक एक करके ठीक है? पहली property समल लो कि अगर चार नंबर इस तरह से proportion हो जैसे A ratio B is to C ratio D तो आप कोगी जो extreme term है उनका product middle term के product के बराबर होता है यानि A into D करोगे तो या equal किसके होगा? B into C के पहली property ठीक है? या देखो कहां से आता है? अगर आप कोगा A by B अगर C by D के बराबर है तो cross multiplication कर तो कितना हो जागा है? A into D calls to B into C यही बात मिलेगी ठीक है? अगली जो चीज आपको समझेंगे है इसपे question बनता है और बहुत से लोगों को इसपे बहुत ज़्यादा confusion होता है कि जैसे question पुछता है कि fourth proportional बताओ, third proportional बताओ या mean proportional बताओ, ठीक है? confusion होता है, इसको हम बड़े आसान भासा में समझेंगे जिससे आपको कभी भी इसपे कोई भी confusion ना रहे है लेकिन उससे भी पहले एक समझ लोगो और continued proportion क्या होता है, ठीक है? continued proportion दोगो अगर कोई number हो A, B और C, ठीक है? कोई number A, B, C, अगर इस तरस हो कि A ratio B, समान भास, B ratio C तो आप कहोगे कि A, B, और C क्या है? या continued proportion में है, जिसको निरंता रनपाद भी बोलते हैं ठीक है? अगर A, B, C कोई number हमारा हो और या इस तरस हो कि A अन भास, B, समान भास, B अन भास, C है तो आप आप A, B, C को बोलोगे, continued proportion अब इसके आगे जो समझना है आपको, वह समझना है कि third proportional क्या होता है? proportional, fourth proportional क्या होता है? mean proportional क्या होता है? अगर इसको जब तक आप समझोगे ने और formula से रटोगे रटोगे फिर भूलोगे फिर रटोगे फिर बोलोगे इसमें बड़ा confusion होता है लोगों को तो इसको हम इस तरस समझेंगे कि फिर आपको इसमें कोई दिक्कत ना हो देखो, basically इसके पीछे कि क्या concept क्या होता है उसको समझ लो अगर मैं कहूँ देखो अगर चार नंबर है और चारो नंबर क्या है? proportion में है इस प्रकार से अगर कोई चार नंबर है A ratio B C ratio D तो आप कहोगे यहाँ पर A, B, C और D क्या है? proportion में है ठीक है? अब यहाँ पर देखो जो यहाँ पर जो यहाँ पर D है हमारा उसको बोला जाता है fourth proportional D को आप बोलते हो fourth proportional ठीक? इसको बोला जाता fourth proportional तो D कैसे निकालोगे? आपको पता है extreme term का जो product होता होगा mean term के product के बराबर होता है तो अगर आपको D find out करना तो आप क्या का होगा? B into C by A ठीक है? जैसे एक example लेते हैं जैसे अगर कोई आपको question दे रखा हो कि 4 कोई number लेलो 9 लेलते हैं और 12 ठीक है? अगर 4, 9, 12 मालों हमारा number दिया है और बोला जाता है कि आपको चरतूर्था रखान पात बताना है यानि fourth proportion बताना है कैसे का होगे? आप बोलो कि मालो मेरा fourth proportion जो होगा है X है आप क्या बोलोगे? 4 is to 9 4 is to 9, ठीक? 4 is to 9 is to कितना? 12 is to 12 is to X आप बोलोगे 4 into X equals to 9 into 12 यहां साल्व करता होती X बाराबर कितना आजाएगा? 27 तो fourth proportion कितना आएगा? 27 ठीक है? आगे देखिए अब इसमें जो आपका C है ठीक? इसको बोला जाता है third proportion इसको बोला जाएगा third proportion इसको कैसे निकालोगे? अगर हम कहें हमारे सामने ठीक है? दो number हो और इसमें जो सबसे जरूई चीज समझने की बात है वह आप एध्यान देना कि third proportion जो होता हमारा यानि अगर हम कहें हमारे पास दो number हो जो C है वह A और B का third proportion होगा ठीक है? उसी तरह जो D होगा वह A और B और C की A, B, C अगर तीन number है तो उसका fourth proportion होगा जैसे हमने दिखा कि अगर 4, 9, 12 होगा तो उसका fourth proportion कितना होगा? उसका fourth proportion X अगर जो भी हो हम उसको निकाल लेंगे उसी तरह अगर हमारा third proportion पूछा जाए तो हमको अगर A, B का यह third proportion होगा और जो mean proportion होगा क्या होगा? A और B का जो mean proportion होगा वह under root A, B होगा ठीक? तो अगर हमको दिया हो कि अगर मालो A और B दो नंबर है तो हमको बताओ कि इसका third proportion third proportion कितना होगा? कैसे निकालोगे? तो इसका third proportion आप क्या बोलोगे? आप कहोगे कि A ratio में B ठीक है? proportion B ratio में third proportion मालोगर आपका X है यानि जो यहाँ पे हमारा C है तो यह X की value कितना हो जाएगी? आप कहेंगे B square Y A यह क्या होगा? आपका third proportion होगा इसको एक example समल लो कि अगर मालोग दो value आपको दे रखा 16 और 36 माल लेते हैं और आप से पूछा जाए कि find the third proportion आपको अगर बताना है तो कैसे क्या करोगे आप? आपका third proportion होगा यह अगर value इनका third proportion बताना है तो यह हो जाएगा 36 अनपात में कितना? X X बराबर कितना होगा? 36 इंटू 36 डिवाइड़ बाई कितना? 16 अगर 4 बढ़े चार करते हैं तो यह 9 9 हो जाएगा तो एकसी value कितना जाएगी? 81 यह जो हमारा third proportion आएगा यहाँ पर कितना होगा? 81 होगा? और देखो अगला जो हमारा last बचता होगा है mean proportion तो अगर यह होगा third proportion और आगे जो देखेंगे वो है हमारा mean proportion ठीक है? mean proportion में का होता है? कि अगर दो नंबर A और B है इसका जो mean proportion होगा proportional होगा होगा root में A into B ठीक है? जैसे अगर कोई हमारा number हो कि अगर मारा लोग कोई number है 0.8 और 0.18 ठीक है? तो दो नंबर लेलो इस तरह से 0.8 और 0.18 तो अगर हमसे पुछा जाए कि बताओ इसका पुछा जाए कि find mean proportion mean proportion इसका बताना होगा तो आप क्या कहोगे? इसका जो इस प्रोड़क्ट इन दोनों का प्रोड़क्ट का इसका root कितना हो जाएगा? 0.8 into 0.18 188 ए 144 तो यह कितना हो जाएगा? 0.12 इसका mean proportion तो आप समझ पाएगे? एक चीज़ से हमने देखो कि सारी चीज़े समझ लिया बस इसमें क्या आपको पता होना चाहिए? अगर A, B, C, D इस तरह से हो तो देखो अगर A, B, C, D तीन नमबर हमारा चार नमबर हो तो आपको ओगे A, B, C का जो fourth proportion होगा होगा? क्या होगा? D उसी तरह अगर हमको दो नमबर दिया हो A और B हो तो इसका third proportion कितना होगा? आपको ओगे C और कोई दो नमबर हमारा A, B हो इसका mean proportion कितना होगा? तो वह होगा root में A into B फिर आगे हमने देखा कि मानलोगर हमारा 4, 9, 12 है तो इसका fourth proportion कितना होगा? X होगा तो हमने इस तरह से इसको लिख लिया, X की value हमारी 27 आगे बढ़े अगर मानलोगर कि कोई नमबर हमारा 16, 36 है तो इसका mean proportion क्या होगा? तो 16, 36 अगर इस तरह से लिखा हो तो हमको पता है कि mean proportion अगर इसका निकालेंगे तो कितना होगा? यह यह इस ती की value हमसे पूछी जा रही है तो हमने अगर हमने बोला कि भाई, यह थाड़ proportion तिसकों क्या करेंगे? 16, 36, 36 अन पाथ में X लिख सकते हैं और यहां समय X की value निकाल लेंगे और जो हमारा last है, mean proportion अगर कोई दो value अन पाथ B में है तो mean proportion क्या होगा? इसका root into AB ठीक, यहां तक अगर clear हुआ अब last topic जो बचा है, उसको भी समलो componendo, divendo ठीक है? इस पर copy question बनता है उसके बाद हमारा theory वाला part पूरी तरह से समाप्थ हो जाएगा अब जो हमको समझना है बाकी चीजे उसको हम question के थरू समझेंगे तो देखो सबसे पहला समलो जिनको fraction का एक तरह सही है, क्या होती? यह property होती है उसको जानते रहो पहला दिखते हैं अगर a by b equals to c by d है इसको आप लिख सकते हो b by a equals to d by c कोई अंतर होगा नहीं अगर आप दोनों reverse कर दोगे यह नहीं उल्टा कर दोगे तो कोई अंतर नहीं होता है यह value same रहेगी इसको बला जाता है इनुवर ठीक है? इनुवर टेंडो दूसरा देखो यह basic आप समझ रहे हो कि अगर 1 बटा 2 इस तरह से लिखाओ और 4 बटा 2 वालो 4 बटा 8 लिखाओ तो हम इसको 2 बटा 1 लिख दे 8 बटा 4 लिख दे तब भी बात वह ही रहेगी 2 बराबर 2 ठीकित इसमें कोई अंतर होगा नहीं आगे देखें अगर हमारा लिखाओ a अंपात में b equals to c अंपात में d तो बताइए अगर हम c को इधर लेते आएं ठीक है और b को इधर लेते आएं तो कोई अंतर होगा आप कहोगे a by c b by d यह भी क्या होगा इसको बोला जाता है अल्टर अल्टर नैंडो अल्टर नैंडो ठीक है जैसे अगर हमारा मालो जैसे अभी पिछला एक्जामपल था कि 4 बटा 8 और 1 बटा 2 था अभी हम चाह रहें कि इसको लिखें 4 बटा में 1 इधर लेते आएं और 8 इधर लेते जाएं तो यह बताए कोई अंतर हो रहा है यह 4 equals to 4 आएगा ठीक तो बात तो आई हुई कोई अंतर होगा नहीं आगे समझे अगला जो सबसे most reported है जो इसकी आगे का तो आप multiply करके भी निकाल सकते हो a into b इसको क्या लिख सकते हो a d परावर b c फिर उसमें आप यह value easily पा जाओगे अब यहाँ पे जो आपको समझना है कि अगर a अन पात में b equals to c by d हो ठीक है अगर हम इसको इस तरह सभी लिख सकते a प्लस b अपान में b equals to c प्लस d अपान में d याई अगर हम निचे से denominator को open denominator में add कर दे ठीक है denominator को numerator में add कर दे तो हमारी value क्या होगी same होगी यानि ratio same होगा इसको बला जाता है इसको बला जाता है component और इसी तरह से आगे देखिए अगर हम अगर यह हमको दिया हो अगर आप इस तरह कर लो a-b अगर आप घटा दो denominator को numerator से तो जो आपको ratio मिलेगा वह से होगा इसको बला जाता है dividend ठीक और इन दोनों को अगर आप मिला के करो इन दोनों को एक साथ मर्ज कर दो अगर यह हमारी value इस तरह से दे रखी हो आप इसको बोलोगे अगर आप करोगे a प्लस b अपान में a-b आप सीधा चाहो तो इन दोनों के equation को डिवाइड कर लो या आप डाइट कर सकते हो अगर आपको a by b जिससे अगर आपको इस तरह से equation दे रख कोई अगर मालो कोई दिया हो proportion a by b c by d आप इसको a प्लस b और a माइनस b कर लो c प्लस d c माइनस d कर लेना c प्लस d और c माइनस d कर लो तो यह जो ratio में लेगा यह दोनों सेम होगा इसको बोला जाता है component and dividend इन दोनों को मिला के component and dividend बोला जाता है तो यह most important है यह तीनों चीज़ आप जानते रहे है इनका algebra में बहुत अच्छा यूज होता है simplification में में यूज करते हैं ठीक है अब बाकी यह चो बहुत basic चीज़ है बताने के लिए मैंने बस बता दिया अब हम देखो एक एक करके question करेंगे I think मैंने सारी property discuss कर दिया ठीक है हमने proportion के लगवा सभी property discuss कर लिया ratio के सभी property discuss कर लिया अब हाँ एक चीज और है जो इसी समय हम उसको discuss कर लेते हैं कि ratio को कैसे equal किया जाता है या ratio में कैसे comparison करते हैं उसको देख लेते हैं तो देखो ratio का यह concept अगर आप समझ जाओगे तो जितने भी age से related question बनता है या जहां पर भी आता है कि आपने कुछ number ratio था उसमें add कर दिया फिर हमारा ratio या बन गया या जब आप mixer के question करते हो कि हमने कुछ लीटर पानी मिला दिया कुछ लीटर पानी निकाल दिया वहाँ इन सारी जगों पर अगर आप यह concept जानते हो तो वह equation सारी कुछ ने बड़े easily आपके हो जाएंगे तो उसको हम discuss करेंगे यही पर discuss कर लेते हैं हम चाहते हैं कि पहले एक बार आपको बता दें फिर हम question जब करेंगे वहाँ पर भी एक दूबार जरूर समझाएंगे जिससे आपको क्या पूरी तरह सा समझा जाए देखो जैसे अगर हम कहें कि मालो हमारा कोई जैसे A ratio B ले लो कोई number A ratio B ले लो और कहते हैं कि मालो यह 3 अनपात में 3 अनपात में 4 है ठीक है और हमसे अगर बोला जाए कि दोनों number को A अनपात B है दोनों number में हमने क्या किया कि 6 add कर दिया 6 add कर दिया तो जो हमारा नया ratio बना वह कितना हो गया अगर हम कहें C या और D हैं हमारा कोई नया ratio बन रहा है वह कितना हो जा रहा है 4 अनपात में 5 4 अनपात में 5 ठीक है तो इस एक छोटे से assumption से देखो हम कितने ही सारी चीज़े सीख सकते है या जैसे अगर हमसे पूर्च दिया जा कि C और D के बीच में क्या difference है या C और D मिला के इन दोनों का sum क्या है या C और D का product क्या है या A B का product क्या है ठीक है सारी चीज़े निकाल सकते हो तो देखो अगर यहां आपको नहीं पता होगा तो आप कैसे करोगे आप बोलोगे कि मालो आप कहोगे कि मालीज ये A बरावर हमारा 3X है variable होगे B बरावर 4X है तो 3X प्लस 6 आप आपने 4X प्लस 6 यह कितना हो जा रहा है यह हो जा रहा है चार बटा 5 और यहां से आप X की value find करोगे तो यह cumbersome process है और इसमें क्या आपका time जाएगा लेकिन देखो हमको इन सारी चीज़ों को नहीं करना है ठीक है जो मैं आपको सिखा रहा हूँ ध्यान से समझेगा सारी बाते आपको समझ में आ जाएगे और एक बार यह चीज़े समझ गए है तो आप कहीं भी पूरे arithmetic में इसका use कर सकते हैं फिर वाचाय time and work हो आट time and speed distance हो गया ठीक है mixture and allegation हो गया ratio के सारी question इसी समकर लेंगे तो देखो अगर हमारा दिया कि 3 अनपात में 4 ratio था पहले यह अनपात कभी का बाद में यह ratio कितना हो जा रहा है 4 अनपात में 5 हो जा रहा है कितना increase हुआ 6 का increase हुआ तो आप ध्यान से एक चीज़ समझ ना कि हमारा पहले माल लेते हैं कि हमारी पहले value 3 होती है और B 4 था तो यह value कितना हो गई आप कहोगे आप यह value 4 हो गई कितना increase हुआ एक का उससी तर यह value अगर हमारे 4 रही होगे तो यह value कितना हो गई 5 तो increase कितना हुआ एक का यानि जो आप यहाँ पर डिफरेंस देख रहे हो न वह क्या है सेम है एक और एक इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा value दोनों में 6-6 बढ़ा है यानि दोनों values अगर हम इसको 3 ले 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 इसको 4 ले ले सपोज करो कि हमारा ratio यही होता 3 अनपातें 4 ही होता value मालो हमारी 3 अनपात 4 ही होता याप इसमें एक आड कर लो तो या value कितना बन जाती आपका यश बयलू बन जाती 4 अनपाते 5 बन जाता लेकिन हमारा यहाँ पे कितनाय वने number किया बहुद 6 जबकि यहाँ पे कितना बहुद हो रहा है तो यानि कहोगे ठीक है इसे भी कैसे क्यूशन बच सकता है कि फादर और संद की जो आयू है प्रिजेंट जो एज होगा तीन अनपाद चार में है छे साल बाद उनकी आयू का अनपाद इतना हो जाता है तो बताएए पिता और बच्चे की उम्रे क्या है या उनकी वीच के डिफरेंस क्या है उनका योग क्या है अब दूसरा कंडिशन देखना माल यहां पर दो डिफरेंस मालो लकी ली बराबर था अब अगर यही डिफरेंस बराबर नहीं होता तो तो यह हम समलेते हैं फर्स्ट कंडिशन अगर यह difference बराबर नहीं होता तो अगर जब difference बराबर नहीं होता तब क्या करोगो उस condition में हम difference को बराबर कर लेंगे जैसे एक example लेते हैं माल लेते हैं कि राम और श्यार्म की जो age है ठीक है, ब्राम और शाम की एज 5 साल पहले कितना थी, 9 अनपात में एक और इस समय कितना है, 4 अनपात में एक, तो यह 5 यह एक हो यह क्या है, परिजन टाइम में तो हमसे पूछा अगर मालों हमसे इस से डेटर फिर कुछ भी पूछा जाएकि राम और शाम की एज क्या है तो अगर आप यहाँ पर देखोगे, यह इस समय वर्तमान की एज है, 4 अनपात एक और यह क्या है, 5 साल पहले की एज है, तो यह अनि अगर हम कहें इस में बीच में क्या डिफरेंस है करोगे आप 5 का, लेकिन यहां कितना डिफरेंस है, आप करोगे 0, तो डिफरेंस इक्वल नहीं है, इसलिए हम 5 साल बराब पांच करेंगी नहीं अब हम इसको कैसे equal करेंगे यह समझना इसको समझना बहुत आवस्चक है ठीक है जब हमारा difference बराबना हो तो हम इसको कैसे करते हैं देखिए तो बहुत आसान है इसमें कुछ करना नहीं है बस आपको क्या करना है देखो इन दोनों का difference ले लो कितना है 9-1 का difference कितना होगा आपको होगे 8 और इसका difference ले लो 4-1 यह कितना होगा 3 ठीक है जो इसका आयए आप उपर वाले multiply कर लो और 8 को नीचे वाले multiply कर लो तो कितना number मिल जाएगा अगर उपर में आप multiply करोगे 3 से 29 27 यहां कितना हो जाएगा 3 निशे multiply का रोगी इतना हो जाएगा 32 ratio में 8 अब बताओ difference कितना होगा 5 यहाँ पे 5 यहाँ अब हमारे difference क्या है same है यह हमारे difference कितना होगी 5 साल का रहा है और जबकि हमारे actual में कितना दिया है 5 साल है तो 5 5 की बराबर एक कितने की बराबर होगा एक के बराबर होगा त्यानि जो राम की age होगी हुआ क्या होगी actual जो age होगी हुआ क्या होगी 27 और साम की age कितना होगी वह होगा आपका 3 तो अगर आप कुछ भी पूछे इनके बीच का difference पूछे तो आप 24 बोल दोगे इन दोनों का sum पूछे 30 बोल दोगे इसके बाद एक और case बनता है उसको भी समझ लो अगला case देख लो जैसे अगर हम कहें है कि आपने कोई एक mixer लिया है ठीक है? एक mixer लिया है लेट से milk और water का और इन में जो अनपात हुआ कितना है? 2 अनपात 1 3 अनपात 1 अनपात 2 अगर हम कहें 3 अनपात 2 मालो अगर 3 बरतन है A, B, C तीनो जो vessels हमने लिये हैं इनका जो volume है वह सेम है यानि अगर हम कहें सभी मालो कुछ लिटर मालो अगर हम कहें सभी सेम बरतन है यानि जिनका परिमाप है यानि सब में क्या है? water और milk का जो हमारा ratio वह सेम होना चाहिए यानि अगर हम कहें 10 लिटर या भी होगा 10 लिटर या भी होगा 10 लिटर या भी होगा लेकिन अगर हम यहां से देखें तो यह कितना होगा? 2, 1, 3 यह कितना होगा? 4 और यह कितना होगा? 5 एंगे हम कहांए या 3L होगा या 4L होगा या 5L होगा एड़िये अगर हम कहांए 2L मिल्क है 1L वाटर तो 3L का पूरा मिक्षर है लेकिन हम कहा रहे हैं कि A और B और C सभी 3ों के आगा बराबर हैं लुक्त Swetry को कैसे बराबर करते हैं इसको भी समद्ळ लो बराबर करने के लिए आपको कुछ नहीं करना होगा सिंपल से इनका क्या करो आप LCM लेलो LCM कितना होगा 20-30-60 60 इस 60 का क्या करना आप यह हमारा LCM होगा ठीक तो इस 60 का यहनी LCM होगा तो अब इसका जो LCM जी से अगर हम करें 3-45 का LCM 60 हो गया इसका जो बस इसमें multiply कर दो तो कितना हो जागा 3 से multiply करेंगे तो यहाँ कितना मिलेगा इस तरह हम लिखे 1 बटा 3 प्लस 1 बटा 4 प्लस 1 बटा 5 आपने 60 LCM ले लिया तो इसमें 20 से divide करोगे यह 20 हो जागा यह कितना हो जागा पंदरह और यह कितना हो जाएगा प्लस बारण है इसे ही किया जाता नहीं तो सीम चीज़ यहां पे भी हम अप्लाई करेंग वही कि अधिस्ट वन सिक्राइब यह कितना हो जाएगा यह कहोगे आपका 20 से मल्टिप्लाई करतेंगे तो हो जाएगा 40 रेशियो में 20 दूसरा कितना हो जाएगा इसमें आप कितना से मल्टिप्लाई कर knocks ऑगे हम इसमें करेंगे 15 से तो 15 तियह 45 और यह कितना हो जाएगा 15 और यह 15 में आप बारस मल्टिप्लाई कर दोगे तो बारती है 36 बार दुनी 24 तो अब एक शी बताईए क्या सभी 60-60 लेटर के अब नहीं बन गए देखो 60 60 और 60 सभी 60-60 लेटर के बन गया यह अभी सभी quantity क्या होगे एक्कॉल होगे यह तो हमारा हुआ पहला कि अगर हम कहें A, B, C यानि तीनों बरतन का जो मात्रा वह सेम हो लेकिन कभी को में क्यूशन इस तरह से भी पूल देता है कि नहीं जो तीनों बरतन में जो तीनों बरतन की capacity है वह मालों एक रेशियो दो रेशियो तीन है या ऐसा कहले है कि A में 10 लीटर, A 10 लीटर का बरतना B 20 लीटर का C 30 ल में यहाँ पर A, B, C क्या है? A, B, C सब इक्वल है तो बस एक अनपाते, दो अनपाते, तीन में करना है तो इसको क्या करेगे? आप 1 से multiply करो, इसको 2 से multiply कर दो, इसको 3 से multiply कर दो यह ultimately क्या हो जागा? एक रिशियो, दो रिशियो, तीन के अनपात में आ जाएगा तो यह last concept थ इसको वहीं पर सीखा जाता है, लेकिन पहले से जानते रहो, अगर कोई बीच में question आ जाएगा तो फिर उसके लिए पूरा number discussion करना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा, तो उससे बेता रहे कि उसको चीजों को सुरुआत में ही सीख लिया जाए. तो अब हम सीधा question के तरफ पहला question देखते हैं, हमको बताना कि sum up, mean proportion, number 10, 10.8 और 4.8 और 3rd proportion, 2 और 4 के दोनों के बीच का क्या, योगफल क्या होगा, ठीक है, कैसे करोगे, पहला number दिया कितना है, 10.8 और 4.8, हमको क्या बताना mean proportion, इसका mean proportion बताना ठीक है, तो mean proportion कितना होगा, आपको होगे इसका, दोनों का product का, इसका root कर दोगे, ये कितना हो जागा, 10.8 और 4.8, इसको चाहओ तो आप इस तरह से लिख दो, 12 गुड़े 9, यह चार गुड़े में, 12,45, नीचे लिख सकते हैं, 100, यह कितना आजाएगा, बाहर 12 ले लो, 3 और 2, बटा मिस हो, कितना हो जाएगा, 72, यानि 0.72, और हमको दिया है कि, कुछ गलत तो नहीं ने, बाहर 6, 72, सुर्ण, अच्छा है यह आएगा, बाहर तो 10 हो जाएगा, यह कितना होगा, 7.2, और दूसरा नमबर हमको दिया, 2 और 4 हमको बताने, 3rd प्रपोर्पर्पोर्पोर्स्न, अगर हमालने, x है, तो इसले सकते हो, 2 और 4, 4 और interrupt, x कई ऐल्ली लो, कितना हो जाएगा, 4, यानि 6 बटा में, 2, कितना हो जाएगा, 8, तो हमको इन दोनों का सम निकालना है, 3rd प्रिपोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्प का कितना होगा आठ प्लस 7.2 यानि 15 असवलों में दो कौन सा अप्सन होगा पहला दूसरा क्षिशन देखेंगे दूसरा क्षिशन है कि साथ लग 80560 को A, B, C और D में 2 इस्टू 3 इस्टू 4 इस्टू 3 के में डिवाइड किया जाना है यानि डिवाइड है तो हमको बताना है कि C का सेर क्या होगा इस क्षिशन को करने से पर एक कांसेप्ट जो छूट गया था बताना देख लो उसको भी सीख लो जैसे अगर आपको दिया हो कि मानलो कोई नंबर है 100 हो है ठीक है इसको 2 रेशियो 4 रेशियो 2 रेशियो 4 रेशियो मानलो 2 में डिवाइड किया गया हो तो हमसे पुछा जाए अगर हमारा यह A हो यह B हो यह C हो हमसे पुछा जाए A का हिश्चा क्या होगा यह B का हिश्चा क्या होगा यह C का हिश्चा क्या होगा या ऐसे का समलो कि कोई नमबर एक है मालो कि X नमबर है उसको A, B, C में डिवाइट किया गया है A ratio B, ratio C में तो हमसे अगर पुछा जाए हमें A, B, C का value find out करना हो कैसे निकालोगे तो देखो जो अगर हम कहें A, B, B, C, यह किस के बराबर होगा आप कहोगे यह X के बराबर होगा यह हमारा किशन ने उपर देख लो 2, 4, 4, 2 कर देंगे यह किस के बराबर होगा यह कहोगे आप 100 के बराबर होगा Unity method यूज़ कर रहे हैं ठीक है तो अगर आप से पुछा जाए 2 किस के बराबर होगा तो आप कहोगे 100 बटा में इन दोनों का सम यह यह प्लस B, प्लस C, इकोल्स टू जो भी आप से पुछा जाए यह इसके बराबर होगा इसलिए अगर आपको इस प्रकार से लिखा हो और कोई भी वैलू पुछा जाए जैसे अगर हमने कहा A X है इसको इस तरह से distribute किया गया A ratio, B ratio, C ratio D में तो आप से मानलों कुछ भी पूर्च दिया जाए कि आप बताओ A प्लस B की वैलू क्या होगी तो आपको होगे जो X है यानि A प्लस B प्लस C प्लस D की वैलू X के बराबर है आप से अगर पुछा जाए A प्लस B किस के बराबर होगा तो A प्लस B की वैलू कितना हो जाएगी यह हो जाएगा अगर आप से पुछा जाए D की वैलू बताएए A plus B plus C plus D किस के बराबर है यह X के बराबर है तो D किस के बराबर हो इतना होगा ठीक है यूनिट्व मेथड का बिल्गुल बेसिक से यूज है लेकिन इसको भी रटना नहीं समझना क्यों ऐसा किया जाता है तो हमारा जो क्विशन था हमारा क्विशन था 7,80,516 को 2,3,4,3 में डिवाइड किया गया है वाट इस था सेर आप C यहनि 4 हमको बताना है तो यह बताई कितना हुआ 2,3,5,3,8,4,12 यहनि 12 किसके बराबर है 12 आप का होगे 78,000 7,80,516 के बराबर है तो 4 किसके बराबर होगा यहनि 1,3 हो गया इसका आप बेसिक सियां से कर लो इसका 1,3 कर लो 1,3 कर लो गया तो कितना हो जागा 3,2,6,3,3,3,6,3,6,3,8 यहनि 26 कौन सा होगा दूसरा अप्शन हो गया और इसको देखो अब यही चीज़े नहीं जब आप समझते रहोगे चीज़ों को तो आप किसी भी प्रक्रास कर लोगे अगर यह आपको समझ नहीं होती तो अगर आपको अपने फर्मिल रटा है तो आप कैसे करते हैं आप बोलते कि 556 16 या किसके बराबर होगा आपको पूरा A प्लस B प्लस C यानि 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 3 और हमसे क्या पुछा C, C की वैलू कितना है 4 आपको 4 अब जो को फिर यहां से आपको सिंप्लिफाई करोगे लेकिन आपको यह समझ OUT कि यह वैलू किसके बराबर है इतने के बराबर है तो एक कितने के बराबर होगा फिर हम 4 निकाल लेगे तो 4 निकाल ल्याग्त हमको पता कि यह इसका 1 3 है तीन गुनाध कम किये है तो इसका भी वन third कर देंगे तो हम direct यहां से answer के पास पहुच जाएगे तो यह advantage होता चीजों को basic से समझने का फिर आपके पास कोई limitation नहीं होती है आप question को किसी भी प्रकार से कर सकते हो आगे बढ़ेंगे अगला question है कुछ इसी भी प्रकार से है कि हमारा 40,000 sorry 136 रुपया है इसको a, b, c में इस प्रकार बाटा गया है कि कि a ratio b कितना है वह है तीन अनपात में 2 और b ratio c कितना है वह है एक अनपात में 2 हमको बताना है कि a, b यहनि c का share क्या है तो सब सब पहले हम क्या करें a, b और c का ratio निकाल लें आप चाहते हैं तो देखो अब यह है कि अगर आप समझते हो चीजों को यानि b इस में बराबर, इस में बराबर तो इसको क्या करो बस दो समझ रही कर लो और अगर आपने अगर जिससे आपने a, b, c का फरम मिलें सकर करोगे तहाब कहोँए, यहां पर बही 2 हो जाएगा यहां पर भी 1 हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा, 3, 2 और यह कितन लो qualified लेकिन bara लिखना यह नहीं 박richten आयूंग आप समझ रहें कि तो हमसे क्या पुछा c का सिर कितना है तो देखो 3, 2, 5, 4, 9, 9 के बराबर कितना है 4, 6,336, 9 के बराबर है तो हमसे पुछा c की value बताओ तो c की value निकाल लेंगी यहां से तो अब बस अब कुछ नहीं हमको calculation करना है कल लितने यह कितना हो जाएगा 9.36, 9.36, 0, 72, ठीक है, 0, 72, नमबर कटेगा नहीं कहा है, 3, 2, 5, 4, 9 सही है, तो यह नमबर तो डिवाइड नहीं होगा, कहें गलत है, कितना था, A, B, C, के विछ, यह अन पाते, B, 2, अन पाते, अच्छ, अच्छ, ठीक है, यहाँ पे गलती होगी है, कोई बात नहीं, देखो, A और B का जो अन पात दिया हुआ है, 2 अन पात में 3, और B और C का अन पात हमको दिया है, वह एक अन पात में कितना, 2, एक अन पात में 2 है, इसको क्या कर लो, अब बस यहाँ पे 3 से मल्टिप्लाई कर लोगी है, कितना हो जाएगा, 2 अन पाते, 3 अन में 6, हमने बोला कि हाँ 3 मल्टिप्लाई कर लो तो यह 3 मुल पात में कितना हो जाएगा, तो यह अभी 3, यह भी 3, तीन 2 के 3, 6 के बरावर हो जाएगा, यह बेसिक्स करना चाहो, तो को एक यहाँ पर रख दो, और यह अस्तान खाली है, तो यह ले लेगा 3, तो यह कितना है कि C का share बताना है, तो C का share, C हमने ratio value कितना है, 6, साल को लेजे, 11, 33, 3, 11, 33, 7 बचेगा, 11, 6, 6, 6, ठीक है, तो कितना हो गया है, हो जाएगा, 36 था, सॉरी एक बड़ फिर से कर लेते, 11, 33, 7, 76, तो 11, 6, 86, तो 10, 107, 11, 99, ठीक है, 8, 83, 11, 7, 77, ठीक है, 6, 66, 11, 6, 66, multiply करते हैं, 6, सबसे last में आना चाहिए, दो में आ रहा है, multiply करते हैं, 6, 4, 6, 42, 3, 45, 56, कौन साबसे नहीं, 4, पूरा calculation करने की कोई जोद नहीं है, हमें से, इतने से ही कल, answer निकाल सकते हैं, ठीक है, एक तरीका और था, जिससे मालूँ अगर यह क्यूशन आपका exam में आ जाता है, और आपके पास बिल्कुल समय नहीं है, ठीक है, आपके पास बिल्कुल समय नहीं है, इस क्यूशन करने का, तब आप कैसे करते हैं, जिसे मालूँ यहाँ पर जिसे हमको 11 से डिवाइट कर रहे हैं, तो जायर सी बात इसमें 10-15 सेकंड जाएगा, लेकिन जिसे मालूँ आपने यहाँ तक निकाल लिए 2-3-6 तक, और इसके पास आपके पास बिल्कुल समय नहीं है, तो कैसे अगर इस प्लस B की जो वैलू है, वह 5 है, और C हमारा केले कितना 6 है, तो जिसे हैं, जो C की वैलू हैं, हमको पता है, वह आधे से क्या ओगे, ज़ादा होगी, यहाँ दोनों को मिलाके आधे से ज़ादा होगे, यह आगर हमारा को इमधों 10 है, तो C क्या है, C 6 वैलू लेगा, ठीक है लगवाद C, यहनि 5 से कुछ ज़्यादा लेगा, 5.2, 5.3 something आएगा, और जो हमारा AB को मिला के आएगा, वह 4.8 है, 4.4 के आसपास आएगा, यहनि हमारे C की जो value है, वह 6 से आधे से ज़्यादा आनी चाहिए, तो जो अब अगर यह आधे से ज़्यादा आएगा, अब बताओ, कि 4 लाग है इसका, अगर आप आधे आधा करोगे ते कितना 2 लाग के आसपास आएगा, लेकिन यह हमको पता है कि exact क्या है, जैसे अगर यह value देखो, अगर आप इसको करोगे, यह value क्या है, exact आधा आधा है नहीं, तो यह value क्या हो जाएगी, आधे से थोड़ी ज़्यादा ह देते हैं, और अगर यह number आपके सामने 2 होता है, तो आप बोलते हैं, यह number तो नहीं होगा, क्योंकि यह आधे से बहुत ज़्यादा है, तो कि हमारा सम मिला कि 11 हो रहा है या 6 हो रहा है, हमको पता एक का क्योल अंतर हो रहा है, तो एक का अंतर इतना नहीं देखा, ठीक है, एक का डिफरेंस इतना नहीं आएगा, यह बात अगर आपको समझ में आ रही है, तो आप अगर आपके पास टाइम नहीं होता, तो आप एप्रॉक्स ले लेते हैं, और अंसर सही होता, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला क्यूशन है हमारा, कि अगर 78 सो रुपया को A, B, C में डिवाइड करना है, 1 by 2, 1 by 3 और 1 by 4 के रेशियो में, तो हमको बताना है कि B को कितना सेयर मिलेगा, यहाँ पर देखो एक चीज़ आपको सीखना है, कि जैसे हमारा यह क्यूशन था, कि अगर हमारा दिया हो, A रेशियो B, रेशियो C, या इसको ऐसे बोले, कि अगर मारा A, B और C, दिया हो, A रेशियो B, A Y B, 1 by B, और 1 by C के रेशियो में हो, तो अगर आप इसको फ्रेक्शन से बचना चाहते हो, आप क्या करना है, इनका LCM ले लेना, ठीक है, जैसे हमारा पिछला क्यूशन था, इसका LCM ले लोगे, A, B, C हो जाएगा, यह कितना ह हो जाएगा, आप को गया हो जाएगा, B, C, रेशियो, A, C, रेशियो, A, B, ठीक, यह भी चीज जानते रहे हैं, हमारा क्यूशन था, ठीक, यहाँ पर दिया था, कि A रेशियो, B रेशियो, C कितना है, एक बटा में दो, एक बटा में तीन, और एक बटा में चार, तो हमने क्या बोला, आप यहाँ पर क्या ले लोगे, LCM कितना हो जाएगा, 12, यह नंबर कितना हो जाएगा, 6, यह कितना हो जाएगा, 3, तो A, B, C का जो रेशियो आया, वो कितना मिला, 6, रेशियो, 4, रेशियो, 3, 6, 4, 10, 3, 3, 6, 4, 10, 3, 3, 3, किसके बराबर है, क्यूशन में दिया, 78, 100, तो एक की वेलू कितना हो जाएगी, एक की वेलू हो जाएगी, आपको ओगए, 6, 13, 6, 8, थमसे पुछाया, बी की वेलू बताओ, तो वी की वेलू कितना हो जाएगी, 24, कौम सा अप्शन होगा, तीसरा, ठीक, तो अभी इस वीडियो में के वाल इतना ही रखते हैं, फिर अगली वीडियो में हो चक्चा, फिर इसी पर क्यूशन करेंगे अभी, ठीक है, रेशियो प्रपोर्शन पर जितने भी प्रकार से क्यूशन बन सकता है, उसको अगली वीडियो में हो डिसकस अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ सेर करे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद